तो दोस्तों पिछली वीडियो में हमने पहला natural chemical change देखा था और जो था रेस्पिरेशन। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग ये दूसरा chemical natural chemical change इसके बारे में पढ़ेंगे और इसके लिए वर्ड इक्वेशन और केमिकल इक्वेशन तैयार करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों ये photosynthesis होता क्या है देखिए। तो दोस्तों ये photosynthesis क्या प्रोसेस होती है देखिए, it is a process in which green plants produce glucose and oxygen, ठीक है। तो ये photosynthesis क्या प्रोसेस है दोस्तों, इस प्रोसेस में ग्रीन प्लांट्स क्या करते हैं, ग्लूकोज और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने वाले हैं, ठीक है। और ये प्रोड्यूस करने के लिए किसका यूज़ करेंगे, बाय यूजिंग वाटर, पानी का यूज़ करेंगे ग्रीन प्लांट्स। पानी कहाँ से मिलेगा इनको, देखिए ये रूट से मिलेगा, यहाँ से वाटर मिलेगा इनको, एंड कार्बन डाइऑक्साइड। और किसका यूज़ करते हैं दोस्तों, ये कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड इनको कहाँ से मिलेगा, एनवायरनमेंट से मिलेगा, सी ओ टू, ठीक है। सी ओ टू यहाँ से मिलेगा, मिनरल्स और पानी यहाँ से मिलेंगे, ठीक है। और in the presence of what, sunlight, sunlight के प्रेजेंस में ये जो है ग्लूकोज और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो फिर से एक बार देखिए, photosynthesis it is the process in which green plants produce glucose and oxygen. Green plant glucose और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे by using what, water and carbon dioxide in the presence of what, sunlight. तो जब सनलाइट है तभी ये प्रोसेस चल सकती है, रात में ये प्रोसेस नहीं चलेगी, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रोसेस के लिए वर्ड इक्वेशन और केमिकल इक्वेशन लिखना है हमें। तो दोस्तों इस प्रोसेस के लिए वर्ड इक्वेशन कैसे लिखोगे, देखिए वर्ड इक्वेशन में पेड़ ने क्या क्या यूज़ किया, देखिए यहाँ पर water and carbon dioxide use किया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड में लिखना है water reacted with carbon dioxide. और इस प्रोसेस में इसने प्रोड्यूस क्या किया दोस्तों, इस प्रोसेस में इसने प्रोड्यूस किया, देखिए यहाँ पर ग्लूकोज और ऑक्सीजन प्रोड्यूस किया, ग्लूकोज प्रोड्यूस किया, ठीक है, और ऑक्सीजन प्रोड्यूस किया यहाँ पर। किसके प्रेजेंस में किया है ये सारा, ये सारा सनलाइट के प्रेजेंस में किया है इसने। यहाँ पर सनलाइट लिख सकते हो और ये जो प्रोसेस है इसका नाम भी यहाँ पर आप लिख सकते हो। क्या प्रोसेस है दोस्तों, देखिए photosynthesis है, ठीक है। तो ये तो हुआ दोस्तों इसका वर्ड इक्वेशन। तो फिर इसका केमिकल इक्वेशन कैसे लिखेंगे, तो केमिकल इक्वेशन में दोस्तों देखिए यहाँ पर वाटर के लिए फॉर्मूला क्या होगा, H two O, carbon dioxide के लिए फॉर्मूला क्या होगा, C O two, okay. Arrow लिखना है, एरो के ऊपर लिखना है आपको sunlight, in the presence of sunlight, और प्रोसेस का नाम क्या है, photosynthesis. प्रोसेस का नाम जो है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। अगर नहीं लिखते हो तो भी कोई इतना, अ, दिक्कत नहीं है। फिर दोस्तों ग्लूकोज प्रोड्यूस होता है, ग्लूकोज का फॉर्मूला जैसे कि हम याद कर चुके हैं C six H twelve O six, और ऑक्सीजन का फॉर्मूला हमें पता है ओ टू। तो ये प्रोसेस में पेड़ ने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ किया, ओके, पानी यूज़ किया इसने, और क्या प्रोड्यूस किया इसने दोस्तों, देखिए ग्लूकोज प्रोड्यूस किया और ऑक्सीजन प्रोड्यूस किया, और ये ऑक्सीजन ये एनवायरनमेंट को देता है, ओके।
और ग्लूकोज इसके अंदर स्टोर होता है फ्रूट में वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये दूसरा photosynthesis वाला पार्ट भी खत्म होता है और इसके साथ साथ ये natural chemical change वाला पार्ट भी खत्म होता है। ओके, अगली वीडियो में दोस्तों हम मैन मेड रिएक्शन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे natural chemical change खत्म होता है, मैन मेड chemical चेंजेस के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।